हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक नई वीडियो पर दोस्तों आज की वीडियो में देने वाला हूँ एक अपडेट जो की है भाई पारमिसी काउंसिल आफ इंडिया की ओर से तो दोस्तों ये अपडेट जो है वो एक दिन पहले आ चुका था अब इसके बारे में थोड़ तो भाई यहाँ पर बताया गया है कि regarding the pre-registration of pharmacists on प्रधानमंत्री भारतिये जन आसदी परियोजना वेबसाइट अब इसका ये मतलब है ये ये कहना चाहरा है कि भाई जो यहाँ पर प्रधानमंत्री भारतिये जन आसदी परियोजना वेबसाइट है उस पर भाई साब फ् वीडियो में बात करने वाने हैं तो भाई पहले आपको दिखा देता हूं कि यह दो तीन लाइनों का कोई लिष्ट है यह पूरी टेलीग्राम जनल पर दे दूँगा आप यहां पर देखके उनसे कॉंटक्ट करके बात कर सकते हैं अपने स्टेड वाइस ठीक है तो दोस्तों यह रहा एक दुसरा नोटिस जो की भाई उसी नोटिस के साथ अटेच्ट था जो की भाई है फार्मासिट इसको तुम पढ़ लेना बहुत लंबा चोड़ा यहां पर नोटिस है ठीक है फिलाल में में बाते मैं आपको इसमें बता देता हूं इन लोगों को भाई यह कहना है कि इनके पास अभी तक करेंटली है मौर बैं 10,000 जन उसी केंड अक्रोस दा कंट्री तो भाई इनका यह क पड़ लेना आपके काम की होंगी इसमें जरूर ठीक है हम यहां पर आपको यह दिखाने वाले हैं पॉइंट नंबर 6 और पॉइंट नंबर 7 कि भाई इसमें क्या बातें बताई जा रही है अब दोस्तों यहां पर बहुत स्टुडेंट की कंशूजन पता क्या है वो यह सो जाएंगे तो दोस्तों यहां पर पॉइंट नंबर 6 में कुछ बातें क्लियर करी गए हैं वो आपको मैं क्लियर कर दूँ यहां पर दोस्तों यह बोला गया है कि जो फ्रस्क रेजुएटेट है यानि कि इन जिनके पास बैचलर की डिगरी है और जो फाइनल येर में है और ऐसे फार्मासिस्ट जो कि भाई किसी ना किसी स्टेट फार्मेसी कांसल में रजिस्टर फार्मासिस्ट हैं तो उनके पास भाई एक मौका है अगर वो अपने आपको जन औसधी गवर्मेंट वाली वेपसाइट पर खुद को रजिस्टर करते हैं तो उनके पास मौका क्या ह उनके पास मौका है कि P.A.C.S के साथ उनको जॉब के चांसेज दिये जाएंगे अब यह हम बता दे कि P.A.C.S है क्या तो भाई P.A.C.S है आपका Primary Agricultural Credit Societies यानि कि यहाँ पर इस लाइन में आपको साब साब मिल जायागा देखने को कि भाई उनके यह बोला है कि अगर आप दिंचे वाली लिंक पर अपने आपको रिजिस्टर करते हैं तो आपको Access मिल जाएगा Innumerable Potential Job Chances with P.A.C.S तो भाई इसका सीधा समतलब है अगर आप इस लिंक पर अपने आपको रिजिस्टर करते हैं तो भाई आपको P.A.C.S के साथ को जौब Chances आपकी दिये जाएंगे वतला आपको जौब मिल सकती है तो उसके बाद उन्होंने ये बोला है कि भाई आप एक जन औसधी केंद्र को भी ऐसा Entrepreneur भी यहाँ पर चला सकते हैं उसको रन कर सकते हैं ठीक है अब यहाँ पर एक बात हो गई आप Point No.6 को यहाँ पर क्लियर हो गए होगी ऐसे लोग जो चाहते हैं भाई इसमें कभी भी P.A.C.S के साथ जौब करना या किसी भी ब्रधान मंतरी यानि जन उसे भी किंद्र को रन करना चाहते हैं तो वो लोग भाई यहाँ पर अपने का मतलग है यह guaranteed कोई job आपको देही देंगे इसके कोई clarity नहीं है यह सिर्फ free registration है कोई job offer नहीं है ठीक है तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यह वोला है कि जो रजिस्ट्रेट करेंगे अपने आपको उनके पास यह मौका दिया जा रहा है कि भाई वो एक खुद अपनी separate एक जन औसदी केंद्र के लिए apply कर सकते हैं जैसा कि दोस्तों यह line में आप समझ जाएंगे अपसलान को पूरा पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे लिखा है कि it is further clarified that this free registration is not a job offer by PMBL भाई यह कोई job offer नहीं है सिर्फ आपको chances दिये जाएंगे कि भाई आपको chances मिल सकते हैं भाई आपको यह job देंगे ही लिए तो उसके बाद यहां पर लिखाए कि जो भाई लोग रजिस्ट्रेर करेंगे अपने आपको यानि कि जो रजिस्ट्रेंट्स होंगे वो भाई entrepreneur जो होंगे उनके साथ connect कर सकते हैं और कुछ फार्मसिस्ट जो हैं भाई वो separately अपने जन औसदी क के लिए यहां पर apply कर सकते हैं इस link के द्वारा तो भाई आप लोग समझ गए होंगे कि किन किन लोगों को यहां पर register करना है और कौन को नहीं जो लोग इच्छोख हैं जन और सभी केंदर को run करने के लिए या कभी PACS के साथ job opportunity पाने के लिए तो वो लोग करें हर किसी के नहीं है जिसका भी कोई interested हो वही कर रहा है तो दोस्तों बहुत सारी confusion थी दोस्तों यहां पर लोगों के पास कि भाई किसको करना है किसको नहीं वह यहां पर confusion start out हो गई होगी होगी अब मैं आपको आगे थोड़ा सा overview दे दूँगा कि भाई कैसे कैसे उस site में आपको login करना है कैसे खुद को register करना है तो दोस्तों चलिए site पर चलते हैं फिर आपको आगे का process बताता हूं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम यहां पर PMVI की official website पर आ चुके हैं जिसका interface कुछ इस तरीके का है और इसकी link मैं आपको वीडियो के description box में दे दूँगा आप direct महां से open कर लेना थोड़ा सा scroll करोगे दोस्तों यहां पर लिख के आएगा कि pharmacist register here तो भाई यहां पर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ फार्मासिस्ट रजिस्टर करने का बता रहा हूं यहां पर कैसे जनवसदीक के लिए apply करना है वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता रहा हूं उस इसमें आपको क्या करना आपको फुल नेम यहां पर टाइप करना है मोबाइल नंबर इमेल आईडी आपको यहां पर लिखना है registered under state यानि कि आप किस state के अंदर हो जैसे कि UT या कुछ भी आप सब्सक्राखंड कुछ भी आप यहां पर state जिसमें हो वहां आप यहां पर फिल कर सकते हो उसके बाद दोस्तों आपको district पूछेगा यानि कि आप कौन से जिले में रहते हो ठीक है आपके registration पर जिला वगएरा लिखा होगा district बहुत चेक कर लेना उसका complete address अपना यहां पर फिल करना उसका पिन कोड और यहां पर आपको कर देना है submit तो भाई उसके बाद जैसे आप submit पर click करेंगे आप यहां पर free registration आपका यहां पर PMBI की side पर हो जाएगा दोस्तों भविश में आपके लिए कभी जन औसदी के अंदर पर कोई भी job बगएरा होगी तो आपको यहां पर inform कर दिया जाएगा फिर कभी वीडियो दोस्तों अगली बनाऊंगा उसमें बताऊंगा कि आप कैसे एक यहां पर ऑसदी केंदर के लिए यहां पर apply कर सकते हैं जैसे आप यहां पर देख सकते हैं एक option दिया गया है apply for केंदर तो यहां पर click करके apply कर सकते हैं लेकिन उसके मैं एक अलग separate video बनाऊगा तो दोस्तों आप इस वीडियो में अपने आपको क सुरच चित रहें